हेलो, मेरा नाम Suhel Safeda है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Exposure Triangle के बारे में। मैंने आगे भी एक और वीडियो बनाया हुआ है जो Exposure Triangle Part:1 है, जिसमें सारे बेसिक टॉपिक्स कवर किए हुए हैं और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाकर के वो वीडियो देख लीजिए ताकि आपके बेसिक्स क्लियर हो जाए। इस वीडियो में हम थोड़ी सी एडवांस डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें बेसिकली हम तीन टॉपिक्स को कवर करेंगे, जिसमें से पहला है Exposure Triangle के जो पर्टिकुलर कंपोनेंट्स है उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ है। दूसरा टॉपिक ये रहेगा कि Exposure Triangle को कैसे करेक्टली यूज़ करना है, और तीसरा टॉपिक जो है वो ये है कि Exposure Triangle को क्रिएटिवली कैसे यूज़ करना है। सबसे पहले बात करते हैं एपर्चर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। एपर्चर के बारे में जैसे मैंने आपको समझाया था कि जितना छोटा एफ स्टॉप वैल्यू होगा उतना ज़्यादा एक्सपोजर आपको मिलेगा और जितना बड़ा एफ स्टॉप वैल्यू होगा उतना ही कम एक्सपोजर आपको मिलेगा। लेकिन एपर्चर की दूसरी एक प्रॉपर्टी ये भी है कि जितना छोटा एफ स्टॉप वैल्यू आप लेते हो उतनी ज़्यादा डेप्थ ऑफ फील्ड आपको मिलेगी, और जितना बड़ा एफ स्टॉप वैल्यू आप लेते हो उतनी ही कम डेप्थ ऑफ फील्ड आपको मिलेगी। डेप्थ ऑफ फील्ड मतलब सिंपल लैंग्वेज में अगर आपको कहूँ तो आपके सब्जेक्ट के अलावा आपका जो बैकग्राउंड और फोरग्राउंड है उसमें जो ब्लर क्रिएट होता है, जो स्मूथनेस क्रिएट होती है, जो आपके सब्जेक्ट को सेपरेट करती है, उसे डेप्थ ऑफ फील्ड कहा जाता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप एपर्चर को, एपर्चर का जो एफ स्टॉप वैल्यू है वो बहुत छोटा यूज़ कर रहे हो तो आपका जो डेप्थ ऑफ फील्ड है वो ज़्यादा आएगा। तो इसीलिए मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप पोर्ट्रेट फोटोग्राफी कर रहे हो या प्रोडक्ट फोटोग्राफी कर रहे हो जिसमें सिर्फ आपका एक ही सब्जेक्ट है पर्टिकुलर जिसके ऊपर आपको फोकस करना है, तो आप, अ, जितना हो सके उतना छोटा एफ स्टॉप वैल्यू यूज़ कीजिए, जिससे आपका फ़ोटो बहुत अच्छा आएगा और आपका बैकग्राउंड और फोरग्राउंड अच्छे से सेपरेट हो पाएगा। बड़ा एफ स्टॉप वैल्यू तब यूज़फुल होता है जब आपको ज़्यादा चीज़ें फोकस में लेने की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल अगर आप ग्रुप फोटोग्राफी कर रहे हो या फिर अगर आप, अ, लैंडस्केप फोटोग्राफी कर रहे हो जिसमें, जिसमें जितनी ज़्यादा चीज़ें आप फोकस में लोगे उतना ज़्यादा बेहतर रिजल्ट मिलेगा, तो उस केस सिनेरियो में आप, अ, बड़ा एफ स्टॉप यूज़ करोगे तो आपका पिक्चर अच्छा आएगा। अब बात करते हैं शटर स्पीड की प्रॉपर्टीज़ की। शटर स्पीड के बारे में मैं जैसे मैंने आपको समझाया था कि जितनी फास्ट शटर स्पीड आप यूज़ कर रहे हो उतनी ही कम लाइट आपको मिलेगी, और जितनी स्लो शटर स्पीड यूज़ कर रहे हो उतनी ज़्यादा लाइट यानी कि उतना ज़्यादा एक्सपोजर आपको मिलेगा। शटर स्पीड की इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है कि शटर स्पीड आपके फ़ोटो में मोशन ब्लर क्रिएट कर सकता है। मोशन ब्लर दो टाइप के होते हैं, दो तरीके से क्रिएट हो सकते हैं। पहला मोशन ब्लर जो होता है वो ये होता है कि आपका अगर हाथ है, जो फोटोग्राफर है, अगर वो शेक हो जाता है तो उस केस में भी मोशन ब्लर क्रिएट हो सकता है। और दूसरा जो मोशन ब्लर होता है वो सब्जेक्ट के मोशन में आने की वजह से होता है। मान लीजिए कि आप स्पोर्ट्स फोटोग्राफी कर रहे हो जिसमें बहुत फास्ट एक्शन हो रहा है, या फिर नॉर्मली आप किसी वॉकिंग सब्जेक्ट का फ़ोटो ले रहे हो, तो उस केस में भी मोशन ब्लर आ सकता है। शटर स्पीड का जो नंबर है वो हैंडशेक अवॉइड करने के लिए आपको मिनिमम 160 या 200 के आसपास रखना चाहिए, जिससे आपका हैंडशेक का जो मोशन ब्लर है वो निकल सकता है। अब इसके अलावा का जो मोशन ब्लर है जिसमें सब्जेक्ट के मोशन के वजह से मोशन ब्लर क्रिएट होता है, वो कैसे अवॉइड करें? तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप नॉर्मल फोटो, अ, पोर्ट्रेट फोटोग्राफी कर रहे हो, अगर आपका सब्जेक्ट नॉर्मल स्पीड में सिर्फ वॉक कर रहा है, तो उस केस में 200 की शटर स्पीड अच्छी रहती है, उसमें मोशन ब्लर अवॉइड हो जाता है। दूसरा, अगर आप उससे ज़्यादा फास्ट सब्जेक्ट की फ़ोटोग्राफी कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर आप स्पोर्ट्स फोटोग्राफी कर रहे हो, तो उसमें मिनिमम आपको आपकी शटर स्पीड जो है वो 500 टू 600 रखनी चाहिए टू अवॉइड मोशन ब्लर। और अगर आप बहुत ज़्यादा फास्ट सब्जेक्ट की फ़ोटोग्राफी कर रहे हो, जैसे आप किसी बर्ड का फ़ोटो ले रहे हो जो उड़ रहा है, या फिर आप रेसिंग कार का फ़ोटो ले रहे हो, या कोई ऐसी चीज़ जो बहुत फास्ट मोशन में है, तो उस केस में मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप minimum one thousand of a second की स्पीड तो रखिए ही, जिससे आपका मोशन ब्लर अवॉइड हो सके। तो चलिए अब आईएसओ की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करते हैं। जैसे कि मैंने आपको अगले वीडियो में बताया था कि आईएसओ जो है वो बेसिकली आर्टिफिशियल तरीका है एक्सपोजर लेवल बढ़ाने के लिए। मान लीजिए आप कोई ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पर लाइट बहुत ज़्यादा नहीं है, आपने आपका एफ स्टॉप नंबर जो है वो एकदम छोटा कर दिया है, आपकी शटर स्पीड भी आपने घटा दी है, लेकिन फिर भी आपको लाइट नहीं मिल पा रही है, तो उस केस में आपको आपका आईएसओ बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन आईएसओ के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जैसे जैसे आप आईएसओ नंबर को बढ़ाते हो, वैसे वैसे आपके फ़ोटो के अंदर या आपकी वीडियो के अंदर ग्रेन्स यानी कि नॉइज़ क्रिएट होने लगता है। और अगर आप एक अच्छे लेवल का आउटपुट निकालना चाहते हो तो आपको आपके आईएसओ नंबर जो है वो बिल्कुल कंट्रोल में रखना चाहिए और कम से कम वैल्यू में उसे यूज़ करना चाहिए। आइए अब हमारे सेकंड टॉपिक को समझते हैं, जिसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि Exposure Triangle को करेक्टली कैसे यूज़ करना है। जैसे कि आपने अगले वीडियो में भी देखा होगा कि अलग-अलग कॉम्बिनेशंस को यूज़ करके सेम सिचुएशन में सेम सब्जेक्ट की फ़ोटो आप परफेक्टली एक्सपोज कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे कॉम्बिनेशंस हैं जिनको आप अलग-अलग यूज़ करके परफेक्ट एक्सपोजर पा सकते हो। लेकिन जब आप मैन्युअली शूट करते हो तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना रहेगा कि आप आपके पिक्चर से क्या स्टोरी कहना चाहते हो, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because आपकी सारी जो सेटिंग्स है वो उसके ऊपर डिपेंड करेगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जैसे मैं करता हूँ स्टेप बाय स्टेप मैं सेटिंग्स अगर करता हूँ तो सबसे पहले मैं अपर्चर अपना सेट करूँगा। अब मेरा जो सब्जेक्ट है उसमें मुझे कितनी अपर्चर वैल्यू मिनिमम रखनी है वो मुझे डिसाइड करना रहेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं पोर्ट्रेट ले रहा हूँ तो मेरा एफ स्टॉप बहुत छोटा होगा तो भी मुझे चलेगा। अगर आ, मैं ग्रुप फोटोग्राफी कर रहा हूँ तो मुझे मेरा F stop minimum F four या एफ फाइव पॉइंट सिक्स तो रखना ही पड़ेगा ताकि सारे फेसेस फोकस में आ पाए। या फिर अगर मान लीजिए कि मैं नेचुरल फोटोग्राफी कर रहा हूँ या फिर जिसे कहते हैं लैंडस्केप फोटोग्राफी अगर मैं कर रहा हूँ तो उसमें मैं जितना हो सकेगा अपना एपर्चर वैल्यू जो है वो बड़ा करूँगा ताकि ज़्यादा चीज़ें मैं फोकस में ले सकूँ। तो इस तरीके से एफ स्टॉप वैल्यू मैं एक बार डिसाइड कर लूँ, उसके बाद मैं जाऊँगा शटर स्पीड के ऊपर। शटर स्पीड जो है अगर मैं हैंड हेल्ड फोटोग्राफी कर रहा हूँ तो मिनिमम मुझे 168 की शटर स्पीड तो रखनी चाहिए जिससे कैमरा शेक ना हो। और उसके बाद डिसाइड करूँगा कि मेरा जो सब्जेक्ट है वो मोशन में है या फिर नहीं है, और अगर मोशन में है तो वो कितनी फास्ट है। अगर वो बहुत ज़्यादा फास्ट है तो मैं अपनी शटर स्पीड उतनी ज़्यादा फास्ट करूँगा, अगर वो मोशन में नहीं है तो 168 की शटर स्पीड भी एक अच्छा रिजल्ट आपको दे सकती है। तो ये सारी चीज़ें आप माइंड में रख के आपके अपर्चर और शटर स्पीड को सेट करोगे। उसके बाद आपको ये देखना है कि आपको क्या आपकी आईएसओ वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी एक्सपोजर लाने के लिए या जितना आपका आईएसओ वैल्यू है हंड्रेड का बेस, उसके ऊपर काम चल जाएगा। अगर आपको आपकी आईएसओ वैल्यू 2000 तक की ले जानी पड़ती है तो अभी के जो रिसेंट कैमराज है वो 2000 तक की आईएसओ वैल्यू में एक अच्छा रिजल्ट आपको देंगे। लेकिन उससे ज़्यादा जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे आपके फ़ोटोज़ में या आपकी वीडियो में ग्रेन आना शुरू हो जाएंगे। तो अगर आपकी आईएसओ वैल्यू 2000 से ऊपर ले जानी पड़ रही है तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप लाइट्स का यूज़ करें। अगर आर्टिफिशियल लाइट को यूज़ करके आप आईएसओ की वैल्यू डाउन कर सकते हो तो बहुत अच्छा है, और अगर आपके पास लाइट्स अवेलेबल नहीं है तो फिर आईएसओ बढ़ाने के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। देखिए, ये टॉपिक ऐसा है, जितना आप प्रैक्टिस करोगे, जितना आप मैनुअल मोड में शूट करोगे, उतना ज़्यादा अच्छे से और उतना ज़्यादा करेक्टली आप Exposure Triangle को यूज़ करना सीख जाओगे। तो आइए बढ़ते हैं हमारे लास्ट टॉपिक की ओर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि Exposure Triangle को क्रिएटिवली कैसे यूज़ करना है। तो देखिए, जैसे कि आपने Exposure Triangle के जो भी कंपोनेंट्स है, शटर स्पीड है, एपर्चर है, इनकी प्रॉपर्टीज़ को आपने समझा है, किस तरीके से आप डेप्थ ऑफ फील्ड को बढ़ा सकते हो, किस तरीके से आप डेप्थ ऑफ फील्ड को कम कर सकते हो, शटर स्पीड को स्लो करके आप एक ब्लरी इमेज ले सकते हो, या शटर स्पीड को बहुत फास्ट करके आप बहुत ज़्यादा मोशन वाली चीज़ को भी स्टिल कर सकते हो। ये सारी चीज़ों को माइंड में रख के आप बहुत ही क्रिएटिव फोटोग्राफी कर सकते हो, जिसके कुछ एग्जांपल्स मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ। So finally in the end मैं आपको यही कहूँगा कि मैनुअल मोड में अगर आपको फ़ोटोग्राफी करनी है तो वो आप एक ही तरीके से सीख सकते हो कि इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिए और बाहर जाइए और बहुत सारी प्रैक्टिस कीजिए। ये चीज़ प्रैक्टिस के अलावा और कोई तरीके से आप नहीं सीख पाओगे। अलग-अलग सिचुएशंस में जाइए, अलग-अलग लाइटिंग कंडीशंस में जाइए और वहाँ पर फ़ोटोग्राफी की प्रैक्टिस कीजिए। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा क्रिएटिव आप होते जाओगे और उतनी ज़्यादा परफेक्ट फ़ोटो आप लेना सीख जाओगे। तो दोस्तों, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। Thank you so much, have a good day.